Hello friends, myself doctor Sachin Raut, आपका Giri Tutorials में स्वागत है।
Yes.
तो यहां पे देखो, फर्स्ट बायोलॉजी में पढ़ाऊंगा आपको, 11 का फर्स्ट चैप्टर मैं स्टार्ट कर देता हूं, लिविंग वर्ल्ड। आपके सामने स्क्रीन पे है living world. So now in this topic we are studied about, क्या स्टडी करेंगे पता है आपको लिविंग वर्ल्ड में? First one is the basic principle of life. तो आज का सेशन हम लोग सिर्फ basic principle of life पे जाएंगे। So what are the basic principle of life? तो basic principle of life, there are three basic principle. आप लोग देख सकते हैं यहां पे there are three basic principle. So first one is a metabolism. तो यहां पे मैंने तीन चार दिए, मगर metabolism में दो आते हैं। First one is a metabolism, second growth and development. हम लोग यहां से स्टार्ट करेंगे growth and development से। ओके, मैं चेंज करता हूं थोड़ा सा colour. And third one is a reproduction. Third one is a reproduction. तो एजिंग, death, responsiveness, ये जो है ना आपको ये स्टिमुलाई में आता है। All these are including metabolism. बाद में आपको बताऊंगा कि वो metabolism में आएगा। The first one is a growth and development. जो फर्स्ट हम लोग देखेंगे growth and development. देखो वापस once again I will repeat. तो basic principle of life, life के जो बेसिक प्रिंसिपल है, either in the plants either in the animals, the पहला फर्स्ट बेसिक प्रिंसिपल है growth and development. Okay, second one is a reproduction. तो यहां पे मैंने metabolism फर्स्ट लिखा है, मगर यहां पे सेकंड कौन सा लेंगे हम लोग? Reproduction. Second one is a reproduction and the third one is a metabolism. तो यहां पे देखो बेसिक प्रिंसिपल बताओ मुझे कौन कौन से है मेन तीन। पहला कौन सा है? The first one is a growth and development. Okay, समझ में आया growth and development? तो आपको पता चलो होना चाहिए यार, growth and development मींस किसका बेसिक प्रिंसिपल है। सेकंड बेसिक प्रिंसिपल कौन सा आएगा? Reproduction. Okay, and the third one metabolism. Okay, आप लोग समझ गए तीन डिफरेंस। तो हम लोग वन बाय वन जाएंगे। So now in this three basic principle, हम लोग ने यहां पे एजिंग लिखा है, death, वो तो बाद में हम लोग metabolism में उनको इंक्लूड करेंगे। तो मेन तीन ही लेता हूं मैं यहाँ पे। First one is growth and development, second reproduction and third metabolism. So in this three basic principle, which one is a definite principle? मैंने क्या बोला कि ये तीन बेसिक प्रिंसिपल है, मगर उसमें भी डेफिनेट प्रिंसिपल कौन सा है नहीं पता, आपको बताता हूं मैं। तो फर्स्ट हम लोग जाते हैं Growth and development, growth and development, growth and development. एक मिनट मैं क्लोज करता हूं और आपको बताऊं तो growth and development. तो यहां पे देखो growth and development. So what is mean by growth? आपको यहां पे एक प्लांट दिखता होगा जो seed germinate, these are the, मैंने एग्जांपल दिया है, एनिमल का भी दे सकता था मगर मैंने प्लांट का दिया है। This is the seed germination. तो आप लोग देख सकते हैं growth increase in a size, size बढ़ रही है, increase in a size, shape, shape भी बदल हो रहा है कुछ, एंड वॉल्यूम। इतना सा छोटा सा सीड था, बड़ा प्लांट बन गया यहाँ पे। So what is growth and development? Growth is a increase in size, shape and volume of the organism. तो आप लोग डायग्राम में देख सकते हैं क्लियर कट, इतना सा छोटा सा सीड बड़े प्लांट में कन्वर्ट हो गया। सो ये क्या हुआ? साइज इंक्रीज हुई, शेप इंक्रीज हुआ और वॉल्यूम इंक्रीज हुआ। ये एनिमल में भी लागू होता है और in plant also. So increase in size, shape and volume, it's called as a growth. So growth is a definite character. Growth definite character है या ना? आप लोग बता सकते हो ग्रोथ डेफिनेट कैरेक्टर है। ग्रोथ तो चाहिए ना, सब में ग्रोथ होती है, ह्यूमन बींग्स में ग्रोथ होती है, मैमल्स, बहुत सारे मैमल्स, ह्यूमन बींग में मैमल्स में आता है, मगर बहुत सारे एनिमल्स, प्लांट में ग्रोथ है। But growth is a definite characters? No, growth is not a definite character. ये डेफिनेट कैरेक्टर नहीं है, ये बेसिक प्रिंसिपल में आता है। These are the basic principle of life, but it is not a definite character. अभी आप बोलोगे यार ये डेफिनेट कैरेक्टर क्यों नहीं है, तो आपको बताता हूं। ये देखो आपके सामने बड़ा सा पिक्चर है, ये पिक्चर आप लोग सैंडस्टॉर्म का है, देखो बहुत सैंड का टीला है यहां पे दिख रहा है आपको। आप लोगों ने कभी भी देखा है कि एक जो सैंड या माउंटेन या रिवर, इनकी साइज और शेप चेंज होती है? हाँ, definitely the size of river, size of mountain, Everest की साइज हर साल बढ़ रही है। इसका मतलब एवरेस्ट जिंदा है? It's a living thing? No, ये लिविंग थिंग नहीं है। रिवर, अरे जाने दो, आपके रास्ते के गड्ढे देखो कितने बड़े-बड़े हो चुके हैं, वो लिविंग है?
नहीं सर।
पहले साइज थी छोटी, अभी बड़ी हो गई। रास्ते के गड्ढे तो आप लोग देखते हो। ओके, तो मैंने क्या बोला आपको, ग्रोथ उसमें भी है। चलो बारिश आ गया, ग्रोथ हो गई, और उसकी वजह से दूसरे की भी ग्रोथ हो गई, और टॉपिक अलग है, जाने दो, हम लोग अपने टॉपिक पे आते हैं। So growth is also observe in the non living things. So growth is a not a definite character. Growth क्या है, नहीं है definite character, but it is a basic principle of life. ये क्या है? Basic principle. ओके, समझ में आया आपको? तो अभी हम लोग नेक्स्ट स्लाइड पे जाते हैं।
Next slide is a reproduction. आप लोग देख सकते हैं reproduction में। So what is reproduction? Reproduction is a basic principle of life. देखो एग्जाम में आप लोग लिखते टाइम ये पॉइंट पर हर, हर एक बार डाल देना, उससे क्या होगा, आपका एक पॉइंट बढ़ जाता है। It is a basic principle of life, एक पॉइंट बढ़ डाल दिया हम लोगों ने। So reproduction means the new young ones are produce either asexually और सेक्सुअली। तो यहां पे देखो reproduction किसको बोलेंगे, तो आप लोग यहां पे देख सकते हैं एक मंकी है, उसके हाथ में थोड़ा सा छोटा सा बच्चा है। So new young ones are produce, इसने क्या प्रोड्यूस किया है, new young ones. The new young ones are produce either asexually और सेक्सुअली। असेक्सुअल कैसे होता है? Without fusion of male and female gamete. Example पता हो गया आप लोग, अमीबा पता है आपको, अमीबा में होता है ना, अमीबा क्या होता है आप लोग देखा होगा अमीबा में। सो यहां पे अमीबा की डायग्राम ड्रॉ करता हूं मैं, इरेगुलर शेप, दो बन जाते हैं ना, डिवाइडेड होता है, न्यूक्लियस साइटोप्लाज्म इक्वली डिवाइडेड होता है। असेक्सुअल reproduction है। इन बैक्टीरिया, बैक्टीरिया में बाइनरी फिजन होता है, बाइनरी फिजन ओके, दो वॉल बन के बाद में there is a two different bacteria are form. Asexual reproduction also observe in the plant. आप लोगों ने बनाना ट्री देखा होगा, यहाँ पे निकालने की कोशिश कर रहा हूं मैं बनाना ट्री, मैं कलर भी चेंज कर लेता हूं।
येलो बाजू वाला।
ये बनाना प्लांट है मान लो आप लोग, मैं सेम सब प्लांट तो निकाल नहीं पाऊंगा। तो यहाँ पे देखो बनाना प्लांट्स में आप लोगों ने देखा होगा छोटे बनाना के प्लांट्स नीचे निक-, निकल के आते हैं। So these are the asexual reproduction in plants, asexual reproduction in plants. तो आप लोग देख सकते हैं बनाना में मैंने एक डायग्राम निकाला है, कोशिश तो की है मैंने बनाना निकालने के लिए, समझने के लिए। सो these are the बड़े मियाँ, this one is the छोटे मियाँ। So these are also type of asexual reproduction. तो asexual reproduction means, reproduction means the new young ones are produced by either asexually और सेक्सुअली। तो असेक्सुअल आप लोगों ने देखा, it takes place without fusion of male and female gametes. So in plant as well as in animal, lower group of animals, the asexual reproduction is present. Asexual reproduction is present. So new young ones are produced. आप लोग देख सकते हैं यहाँ पे मंकी का एनिमल में है। So these are the sexually produce. ये असेक्सुअली नहीं हुआ है, ये कैसे प्रोड्यूस हुआ है? सेक्सुअली। ये कैसे प्रोड्यूस हुआ है? सेक्सुअली।
Okay, तो यहाँ पे देखो सेक्सुअली प्रोड्यूस हुआ है। So what you mean by sexual reproduction? It occur by the fusion of male and female gametes, by the fusion of male and female gametes. So these are called the sexual reproduction. So reproduction is a definite characters. मैंने क्या बोला आपको, first growth and development is not definite character. So reproduction is a definite character. Once again I will repeat, what is reproduction? The new young ones are produced either asexually or sexually, but reproduction is also not a definite character. ये definite character नहीं है. These are not definite character. Why it is not a definite character? ये definite character क्यों नहीं बोल सकते हम लोग? क्या रीजन क्या है इसका? डेफिनेट कैरेक्टर क्यों नहीं है? होना चाहिए नया न्यू यंग वंस, कोई तो जन्म ले रहा है यहाँ पे, but it is still it is not a definite character. क्यों? तो यहाँ पे देखो द म्यूल, आप लोगों ने म्यूल देखा है? म्यूल ये दिख रहा है आपको? ओके, नाउ द म्यूल, तो म्यूल देख सकते हैं आप लोग, जो डोंकी और हॉर्स के ब्रीड से बनाया गया है। कौन से? डोंकी और हॉर्स से। आप लोगों ने म्यूल पे बैठा भी होगा, म्यूल देखा भी होगा आप लोगों ने। कोई वैष्णो देवी जाता है, कोई अमरनाथ जाता है, कोई महाबलेश्वर, महाबलेश्वर में है, आ, माथेरान, आप लोगों ने देखा घोड़े घोड़े बोलते हैं, these are horse, सभी तो हॉर्स नहीं रहते, some are mule. Mule means उसको खच्चर बोलते हैं हिंदी में, मराठी में खेचर बोलते हैं। So these are sterile animal. Mule कैसा है? These are the sterile. ये डोंकी भी नहीं है, हॉर्स भी नहीं है, दोनों का इंटरब्रीड करके बनाया है। So these mules are the sterile animal, they are not produce any young ones. Okay, another example is a, यहां पे देख सकते हैं आप लोग, another example is a worker honey bee. यहां पे मैंने तीन हनी बी दी है, हनी बी में तीन रहते। फर्स्ट ड्रोन, यहां पे आप लोग दिख रहा है ड्रोन इज अ मेल, ये कौन सा है? Male. Queen is a female but is a fertile female. ये फीमेल कैसी है? फर्टाइल, यंग वंस को प्रोड्यूस करती है। But what about worker? Worker is also female but it is a sterile female. ये कैसी है? Sterile. It is not produce young ones. Worker का काम क्या रहता है? हनी कलेक्ट करना, उस छत्ते को कूलिंग करना। कुछ हनी बीज वहां पे वर्कर्स फ्लाई करती है और उसको कूलिंग इफेक्ट देती है। ओके, कुछ हनी और पॉलन ग्रेन्स को क्या करते? कलेक्ट करते, कुछ डिफेंस का काम करते। But all these are the workers are the female but they are sterile in nature, sterile in nature. This one is a fertile. Okay, ये सिर्फ reproduction का काम करता है, mating with female. But वर्कर, ये जो वर्कर आपके सामने है, इट इज ए स्टराइल। क्या है? Sterile. So mule and worker bees do not reproduce yet they are living, they are living. Hence reproduction is also not a definite character. तो ये इसलिए देखो कभी-कभी कोई कपल्स रहते हैं ह्यूमन बींग्स में, उनको बच्चे प्रोड्यूस नहीं होते, हम लोग बोलेंगे नॉन लिविंग है, नहीं बोल सकते हम लोग। We can't say they are non living things, they are living things. Hence reproduction is not a definite character, ये डेफिनेट प्रिंसिपल में नहीं आता है। ओके, तो हम लोग नेक्स्ट स्लाइड पे जाएंगे। हम लोग next one is a metabolism. तो आप मुझे metabolism को बता दो, metabolism डेफिनेट कैरेक्टर है या नहीं है। What is metabolism? So metabolism आप, आप लोग यहाँ पे एक ह्यूमन बींग्स देख रहे हैं, यहाँ पे कुछ केमिकल एनर्जी, तो केमिकल यहाँ पे वेस्टेज बाहर निकल रहा है, these are the chemical wastage, wastage carbon dioxide, यहाँ पे CO2 लिखता हूं मैं, एंड वाटर। तो यहाँ पर देखो what is metabolism? Metabolism is a breakdown और synthesis reaction occur in the living organism. So metabolism क्या है? It is a chemical reaction occur in the living organism. ये केमिकल रिएक्शन है, either these are anabolic reaction और कैटाबोलिक रिएक्शन। एनाबोलिक किसको बोलेंगे? In the reaction the synthesis of new products are occur, कोई प्रोडक्ट नया बन रहा है, so these are called as anabolism. And what is catabolism? In catabolism breakdown reaction, breakdown reaction is called as catabolism. तो यहां पर देखो metabolism, what is metabolism? Metabolism is a chemical reaction occur in the body of living organism, body of the living organism. So you can observe here in this slide कि यहाँ पे केमिकल एनर्जी के लिए हम लोग फूड ले रहे हैं, okay, and there is a breakdown of this complex substances. इस कॉम्प्लेक्स सब्सटेंसेस को यहाँ पे हम लोग जो फूड खा रहे हैं, either they are carbohydrate, fat, protein, other products, they are converted into the ATP. So these are the respiration reaction in metabolism. So metabolic reactions are the two types, anabolic और catabolic. Anabolic का एग्जांपल आपको मैं बताता हूं। In anabolic, okay, so in anabolism, anabolic में क्या आता है? फोटोसिंथेसिस रिएक्शन। फोटोसिंथेसिस रिएक्शन क्या आती है? Six C O two plus twelve H two O in the presence of light. Artificial light is also effective, इसलिए लाइट लिखा मैंने यहाँ पे, एंड क्लोरोप्लास्ट सी एच एल लिखा। क्या बन गया? C six H twelve O six plus six H two O plus six O two. So these are the photosynthesis reaction. ये रिएक्शन कौन सी है? फोटोसिंथेसिस।
Photosynthesis reaction. So this photosynthesis reaction is an anabolic process because in anabolic process new products are synthesized. आप लोग यहां पे देख रहे हैं कार्बोहाइड्रेट, ये कार्बोहाइड्रेट क्या हो रहा है? सिंथेसाइज हो रहा है। So it is a anabolic process. And what is catabolic process? The respiration reaction. तो रेस्पिरेशन रिएक्शन में आप लोग देख सकते हैं, इन रेस्पिरेशन रिएक्शन क्या हो रहा है यहाँ पे? C six H twelve O six, aerobic respiration लिख रहा हूं मैं, सिक्स ओ टू क्या बन गया यहाँ पे? Six C O two plus six H two O and thirty eight A T P. Balance बाद में देखो, एटीपी बनता है, क्या बनता है? ATP. So these are the respiration reaction, these are called as a catabolic reaction. ये कौन सी रिएक्शन है? Catabolic reaction. So respiration is a catabolic reaction. These are the respiration, this is the catabolic reaction. तो यहां पर देखो metabolism में, what is metabolism? Metabolic, there is a chemical changes occur in the living organism is called as a metabolism, is called as a metabolism. So metabolic reaction is the anabolic and catabolic. Anabolic example है photosynthesis in which new products are synthesized. Addition होके नया नया प्रोडक्ट कुछ बन रहा है, these are the anabolic. And what is catabolic? Catabolic means the breakdown of organic substrate into the simple one and release energy. So these are the catabolic. यहाँ पे breakdown हो रहा है तो इसको क्या बोलेंगे? रेस्पिरेशन को catabolic reaction. So now this metabolism reaction, either it is a definite or indefinite character. कौन सा कैरेक्टर है? It is a basic principle of life and it is a definite character, क्योंकि जो लिविंग ऑर्गेनिज्म है उसमें metabolism रिएक्शन होना ही होना है, नॉन लिविंग में ये रिएक्शन होती नहीं है। So it is a definite principle of the life, ये डेफिनेट प्रिंसिपल है। growth, development एंड reproduction ये डेफिनेट नहीं है, उनके मैं आपको रीजन बताया। But metabolism is a definite character, it is a definite character. तो आप लोग metabolism में एनाबॉलिक और कैटाबॉलिक देखा हम लोगों ने। तो यहां पे देखो मेटाबॉलिक की मैंने डेफिनेशन दिया है, metabolism is a break, breaking of molecules, catabolism और making of new molecules anabolism. So organism perform metabolic in order to obtain energy और various chemical molecule essential for the survival. तो सर्वाइवल के लिए हम लोग एनर्जी बनाते एनाबॉलिक से, कैटाबॉलिक, एनाबॉलिक से सिंथेसाइज होता है, कैटाबॉलिक से ब्रेकडाउन होता है, एंड सर्वाइवल के लिए जरूरी है, and only occur in the living organism. Metabolism किसमें होता है? Only occur in the living organism and it is a definite character, याद रखो।
आपको एग्जाम में एनाबॉलिक और कैटाबॉलिक रिएक्शन की डेफिनेशन आ सकती है। ओके, तो यहाँ पे अभी मैंने नेक्स्ट स्लाइड पे जाता हूँ, एनाबॉलिक किया और मैंने वो डेथ, death और आगे वाला जो लिया था मैंने, तो आप लोग देखो death ये भी metabolism में आता है, क्योंकि जब metabolism स्टॉप हो जाती है तो कोई भी लिविंग ऑर्गेनिज्म क्या हो जाता है, death. Death means termination of life, simple definition है, टर्मिनेशन ऑफ लाइफ। यहाँ पे मैंने एनिमल का और किसी ह्यूमन बींग्स का नहीं दिखा, यहाँ पे एक प्लांट मरा हुआ देखा है, गमले में देखा, आप लोग देख सकते हैं। Death is a termination of life, means body losses their capacity to perform metabolism. यहाँ पे एक जो प्लांट है, बॉडी लॉसेस, क्या लॉस कर रहा है, capacity to perform, capacity to perform metabolism is called as a death. कोई भी प्लांट हो, आइदर एनिमल हो, और वो अपनी कैपेसिटी खो देता है metabolism करने के लिए, so these are called as a death. Okay, termination of life. तो ये भी metabolism में आ सकता है क्योंकि यहाँ पे metabolism स्टॉप हो गया, सो death. तो now the next one, next slide पे देखता हूं मैं, responsiveness. Responsiveness means stimuli. Responsiveness, आपके यहाँ पे मैंने कुछ फेंका ऐसे, तो आप लोग क्या करोगे, सामने रहोगे या क्या लोगे, मीन्स यू रिस्पॉन्स करोगे या अचानक से आप लोग आपका बॉडी साइड में करोगे। सो द रिस्पॉन्स, कोई भी साउंड सुनाई दे रहा तो आप लोग क्या करोगे, रिस्पॉन्स करोगे। बॉडी टेम्प, वहां पे देखो रूम, आप रूम में बैठे हो, बाहर बैठे हो, टेम्परेचर अचानक से बढ़ गया, so your body response to the stimuli, response to the stimuli. ये भी metabolism कैरेक्टर है, ये भी metabolism में आता है responsiveness, स्टिमुलाई। तो यहाँ पे देखो slide, texture, taste, smell, sound, आपके टंग पे मैंने कुछ खट्टा रख दिया तो आप लोग ऐसे करोगे, तो यू आर रिस्पॉन्स. तो ये सिर्फ लिविंग ऑर्गेनिज्म में, ये metabolism में ही आता है responsiveness. तो ये भी metabolism का कैरेक्टर है। तो इसलिए बेसिक प्रिंसिपल मैंने तीन ही लिया, growth, development, reproduction and metabolism. Death, responsiveness, ये सब किसमें आ रहा है, metabolism में ही आ रहा है। एंड नाउ taxonomic एड, यहाँ पे देखो इन द नेक्स्ट चैप्टर में taxonomic एड लेने वाला हूँ। सो फॉर दिस सेशन आज के लिए इतना ही काफ़ी है। तो इतना याद रखो, बेसिक प्रिंसिपल मैंने पढ़ाया, तो बेसिक प्रिंसिपल कौन कौन से हैं तो आप लोग देख सकते हैं। Basic principle metabolism, this are the definite. Metabolism के बाद मैंने reproduction लिया, reproduction के बाद मैंने क्या लिया था, growth and development. Okay, so for today ये सेशन आपके लिए अच्छा गया होगा। ओके, चलो आज के लिए मैं इतना ही काफ़ी है। Thank you, bye.